गुड मॉर्निंग, आप सभी का स्वागत है। उन सभी विद्यार्थियों को जिन्होंने बीए में इकोनॉमिक्स रखा है उसके लिए आज बात है। BA ECONOMICS आप पढ़ते हैं, बीए में इकोनॉमिक्स का चयन करते हैं, लेकिन अक्सर विद्यार्थी दस क्वेश्चन पढ़ के पाँच क्वेश्चन गेस करके पास कर जाते हैं, लेकिन इकोनॉमिक्स सीख नहीं पाते हैं। अब बाद में बीए के बाद जब ऑप्शनल चयन करते हैं बीपीएससी के लिए या किसी भी स्टेट पीसीएस के लिए, तो आप काफ़ी परेशान रहते हैं। वो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आप आंसर राइटिंग नहीं सीख पाते हैं। तो कल वो सभी विद्यार्थी जो बीए कर रहे हैं इकोनॉमिक्स या जो कर चुके हैं आपके फ्रेंड्स, अगर आंसर राइटिंग सीखना चाहते हैं तो कल हम आपको संडे को दस बज के पंद्रह मिनट में यूट्यूब पर पंकज इकोनॉमिक्स आर्ट्स के यूट्यूब चैनल पर, जिस चैनल पर वीडियो अपलोड हो रहा है उसी चैनल पर हम लाइव रहेंगे और आपको हम बताएंगे कि जो इकोनॉमिक्स में पेपर्स होता है, micro economics, macro economics, development economics, statistics, mathematics, short question और लॉन्ग क्वेश्चन को आंसर कैसे करेंगे। अगर आप एक बार सीख जाते हैं तो बाद में अगर बीपीएससी या किसी स्टेट पीसीएस का कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में अगर आप भाग लेते हैं तो आपको किसी तरह की परेशानी आपको नहीं होगी। तो आप सभी विद्यार्थी जो इकोनॉमिक्स से बीए कर चुके हैं या खासकर जो कर रहे हैं अभी, जो पार्ट वन में है, पार्ट टू में है, पार्ट थर्ड में है, वो सभी विद्यार्थी आप कल हमसे यूट्यूब पर डिस्कशन करेंगे। आप हमसे जुड़िए और आप हमारे कुछ लेक्चर का अनुभव और मेरे जो अनुभव है उसके आधार पर मैं बताऊंगा कि आप जो आंसर लिखते हो इफेक्टिव कैसे होगा। यहाँ जो बीता नाप के आंसर लिखने वाला प्रचलन है कि दो बीता लिख देंगे, चार बीता लिख देंगे, आठ पेज लिख देंगे, दस पेज लिख देंगे, वो भी पास कर ही जाते हैं क्योंकि सिस्टम ही हमारा इस तरह का है। लेकिन फिर भी हम आपको इस तरह से तैयार कर देंगे कि आने वाला कल में यदि ऑप्शनल में रखते हैं इकोनॉमिक्स तो आपको परेशानी नहीं होगी। तो चलिए इन्हीं बातों के साथ कल हम आपसे मिलते हैं दस बज के पंद्रह मिनट में। Thank you.